नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको जैसे का तैसा एक मज़ेदार कहानी सुनाती हूँ। एक जमींदार के लिए उसके कुछ किसान एक भुना हुआ मुर्गा और एक बोतल फल का रस ले आए। जमींदार ने अपने नौकर को बुलाकर चीज़ें उनके घर ले जाने को कहा। नौकर एक चालाक शरीफ लड़का था। यह जानते हुए जमींदार ने उससे कहा, देखो, उस कपड़े में जिंदा चिड़िया है और बोतल में जहर है। खबरदार जो रास्ते में उस कपड़े को हटाया, क्योंकि अगर उसने ऐसा किया तो चिड़िया उड़ जाएगी और बोतल सूंघ भी ली तो तुम मर जाओगे, समझे? नौकर भी अपने मालिक को खूब पहचानता था। उसने एक आरामदेह कोना ढूंढा और बैठकर भुना मुर्गा खा गया। उसने बोतल का बोतल में जो रस था वह भी सारा पी डाला, एक बूंद भी नहीं छोड़ी। उधर जमींदार भोजन के समय घर पहुंचा और उसने अपनी पत्नी से भोजन परोसने को कहा। उसकी पत्नी ने कहा, जरा देर ठहरो, खाना अभी तैयार नहीं है। जमींदार ने कहा, मैंने जो मुर्गा और रस की बोतल नौकर के हाथ दी थी वही दे दो, वही काफ़ी है। उसके गुस्से की सीमा न रही जब उसकी पत्नी ने बताया कि नौकर तो सुबह का गया, अभी तक लौटा ही नहीं। बिना कुछ बोले गुस्से से भरा जमींदार अपने काम की जगह वापस गया तो देखा नौकर तान कर सो रहा है। उसने उसे लात मार कर जगाया और किसान द्वारा लाई गई भेंट के बारे में पूछा।
लड़के ने कहा, मालिक, मैं तो घर जा रहा था तो इतने में ज़ोर की हवा चली कि मुर्गे के ऊपर ढका कपड़ा उड़ गया और जैसे आपने कहा था वह भी उड़ गया। मुझको तो बहुत डर लगा कि आप सजा देंगे और मैंने बचने के लिए बोतल में जो जहर था वह पी लिया और अब यहाँ लेटा लेटा मौत का मौत आने का इंतज़ार कर रहा था।